चार बोतल बोड का काम मेरा रोसका ने भात का भविश्य तबाह का रखा है। भूखे नंगे तरपते सोजाते हैं लोग मजदूर को मजदूर समझे मजबूर नहीं गरीब को काम पूछे दान नहीं और अगर दान देने के चुक हैं तो जीते जी रक्तदान दीजे और मरने के बाद दंगदान देकर किसी मर्ते होए को जीवन दान दीजिए यही सची देश वक्ती और यही सचा राश्ट्र प्रेम हैं ना सरकार मेरी है ना रब मेरा है और ना ही ये बड़ा सा नाम मेरा है बस इतनी सी बात का गुरूर है मुझे कि मैं भारत की हूँ और ये भारत मेरा है और एक वेचारिक बीमारी हमाई समाज में मुझे नजर आती है कहा जाता है हम दुनिया के सबसे बड़े लोग तंत्र हैं जहां हिंदू पैदा होते हैं मुस्लिम सिक और इसाई भी पैदा होते हैं लेकिन बदकिस्मती है अब इंसान पैदा नहीं होते और मेरे विचारों में ना हिंदू की जरुवत है ना मुसल्मान की जरुवत है रश्ट निर्मान के लिए केवल अच्छे इंसान की जरुवत है जरा सोच कर देखिए ये पेड़ पौदे और शकाएं भी परिशान हो जाएं अगर परिंदे भी हिंदू और मुसल्मान हो जाएं एक शेक्षिक बीमारी भी हमाई समाज में मुझे नजर आती है और बड़े याश्चर्रे की बात है जिस तेश ने पुरी दुनिया को तक शीला और नलंदा देकर के विश्युध्याले शिक्षा की बुनियाद रखी आज विश्युध्याले में हमारा एक भी विश्युध्याले खड़ा नहीं हो पाता जहां एक और हमारे पास IIT, IIM और NIT जैसे शिक्षन संस्थान है तो वहीं दूसरी और इस तेश के गरीबों को बेरुजगारी की जमाद में खड़ा करने के लिए उनके हाथ में सर्फ शिक्षा भ्यान का जुन्जुना पकड़ा दिया जाता है और मैं बता दूँ इस शैक्षनिक बिमारी का केवल एक कारण वो ये कि हमाएं देश के शिक्षनिति केवल दो तरह के लोगों के लिए बनती है पहले वो जो विद्वान है और दूसरे वो जो धनवान है इसी तरह की कई गजब की बिमारिया है और इन बिमारियों की ज़ड़ है ना वो हमारा अंदुश्वास और मेरे विचारों में जब तक इस देश का यूव अपनी सफलता के लिए मंदिरों में जा जाकर नारियल फोर्ड फोर्ड कर भगवान को रिश्वत लगाता रहेगा हमारे समाज का श्चिक शितवर्गी बिल्ली के रास्ता काटने पर खड़े हो जाना अपने धर्म अपनी जाती को उचा मानकर दूसरों के धर्म की अवेलना कटता रहेगा तब तक ना तो इस देश से अंदुश्वास का तम होगा और ना ही हमारा राष्ट निर्मान संबव होगा हमारी सस्किती हमारी सब्धेता को दुनिया ने शीष नवाया है तो क्यूं आस्ता के नाम पर हमने अंदुश्वास फैलाया है मेरे विचारों में हमारा राष्ट निर्मान तब संबव होगा जब इस देश में महिलाओं की पूजा नहीं उनकी इस्दत की जाएगी राष्ट निर्मान तब संबव होगा जब हम जाती का दरक्षन नहीं बल्कि समाजी स्चक्तिकर्ण पर बात करेंगे राष्ट निमान तब संभव होगा जब स्वश्ट अभ्यान में केवल सरकार नहीं बल्कि सड़क पर चलने वाला हर एक नागरिक हाथ बंटाएगा स्वच्छ भार्त स्वश्ट भार्त को दिल से अपनाएगा असल माईने में हमारा राश्ट निमान तब संभव होगा जब एक गरीब बच्चा मध्यान भोजिन के नहीं बल्कि यानर्चन के लिए सरकाई स्कूल की चोखड़ पर कदम रखेगा और हमारा राश्ट निमान तब तक संभव नहीं होगा जब तक एक नागर एक नैतिक रूप से सटीन, चारित्री रूप से ब्रष्ट, मांसिक रूप से दिवाल्या, धार्मिक रूप से अंधा, रानैतिक रूप से गंदा, स्वेचिक मानमूलियों के आंकडो में, जिन शिन पैपंदमई, अखंड भारत को खंड खंड कटता रहे सरत पर दिन राथ हमारी रक्षा के लिए खड़े हर उस जवान को इस देश की पुलिस, प्रशासन और किसान को और इस देश के हर उस व्यक्ति को जो अपना काम पुरी इमानदारी, पुरी महनत और पुरी लगन से करते हैं जिनके बिना राश्ट निर्मान की कल्प ना करना असंभव से लगता है और आज इस मंच पर पूरी जिम्मेदारी के साथ मैं भारत की बेटी ये कहती हूं कि हमारा रश्ट ने मान तब संभव होगा जब हम सभी मैं आप हम सब मिलकर प्रयास करेंगे क्योंकि हमारे देश की जिम्मेदारी नहीं है हमें आगे लिए जाने की हम नमस्कार साथियो एक बहुत मैंत्रपुन जानकर आप लोगों को देने के लिए आया हूं लखनव के अंदर मात्र 600 रूपे से 1200 रूपे स्क्वाइर फिट के बहुत सस्ते पलोट और जिस रेंज में आप लोग चाहें और जितने छेत्रफल के आप लोग चाहें 600 जाये और फिर मोगा कर एक बार आप लोगों के हाथ से छूट गया तो बहुत सारी चीजें चूट जाएंगे तो देर मत कीजिए जल्दी से अपना फोन उठाई और इस नमबर पर संपर्क कीजिए धन्यवाद